नमर पांच देखिए, पांच नमर में भी बिना बिस्तार कियें दिखाना है, LHS लेते हैं, बिना प्रसरन कियें, दिया है, A, B, B, C, Q, R, Y, Z, पिर देखो, C, P, A, R, P, Z, P, X, A, P, P, Q, X, P, Y, मैं यहाँ पर करता हूँ, R1 के जगह पर, R1, P, R2, P, R3, तीनों को जोड़ कर देखो क्या होता है, R1, R2, R3 को जोड़ कर R1 के जगह पर, इनको जोड़ोगे, तो 2A, 2B, 2C हो जाएगा, यानि कि 2A, P, B, C, ऐसे लिख सकते हैं, और इनको जोड़ोगे तो 2P, Q, R हो जाएगा, 2X, प्लस Y, प्लस Z हो जाएगा, ठीक है, और बाकी जो है, उनको रख दो, C प्लस A, R प्लस P और Z प्लस X, उसी तरह से यहाँ पे है, A प्लस B, P प्लस Q और X प्लस Y, ठीक है, तो जोड़ोगे, टू कॉमन लेते हैं, दिख देंगे, ऐसी अंगरेजी में भी जी सकते हैं, टेकिंग आउट, टेकिंग आउट, टेकिंग आउट, टेकिंग आउट, plus q plus r x plus y plus z तीक है और यहां पर है आपका c plus a r plus p z plus x अच्छा फिर a plus b p plus q और यहां पर है x plus y यहीं है आपका चलिए अब इसके बाद देखो मैं a काम करता हूँ यहां पर लिखता हूँ यहां पर अगर मैं चाहूँ तो यहां घटा सकता हूँ और लिख सकता हूँ इस तरह से मैं यहाँ पर अगर लिख हूँ कि R1 के जगा, R1 ले लू, R2 ले लू, R2 के जगा पर, ठीक है, R1-R2, इस में से इसको घटा कर लिखता हूँ, और, R3 के जगा पर, R1-R3, तो देखो क्या होता है, मैं जो प्रूब करने वाला न, उसी के सार चल रहा हूँ, R1 छोड़ दो, ठीक है, यह जो element है तो रहेंगे, उसी तरह से, अब देखो, यहाँ घटाते हैं, इसको इसमें से घटाना है, तो यहाँ भी बच जाएगा, इसमें से इसको घटाना है, तो यहाँ यहाँ बच जाएगा, और, देखो, R1 में से, R3 को यहाँ पर लिखना है, तो C बचेगा, यहाँ पर आपका R बचेगा, और, यहाँ पर आपका Z बचेगा, ठीक है, आप देखो, यह R2 और R3 आ गए, आपको सिर्फ आप R1 लाल है, तो मैं यहाँ पर सीधे लिखता हूँ, कि R1 के जगह पर, R1 माइनस R2 पलस R3, मतलब R2, R3 को जोड़कर R1 में से घटा देता हूँ, तो वहाँ का भी क्याम हो जागा, A, B, C, यहाँ पर आ गया, A, P, A, P, X आ गया, और, यहाँ पर है, B, Q, Y, C, R, J, तो यही ना मैं प्रूब करना था, R2 आपका आ गया, सत्यापित हो गया, चलते हैं अगले कोर्षन पर, यहाँ आ